Hello everyone, welcome to my YouTube channel the online shopper. Nike काफ़ी पॉपुलर ब्रांड है, जैसे आप सभी को पता है, ज़्यादा बात करने की तो ज़रूरत ही नहीं है। तो पॉपुलर किस चीज़ के लिए, ये शूज़ के लिए काफ़ी पॉपुलर है नाइकी एंड क्लोथिंग के लिए। बट जो आज हम बात करेंगे वो शूज़ की बात करेंगे। तो हर साल नाइकी बहुत से शूज़ बनाता है, कुछ एयरफोर्स सीरीज़ होती है, कुछ रनिंग शूज़ होते हैं इनके एंड कुछ कैजुअल शूज़ होते हैं। तो बहुत से शूज़ बनाता है नाइकी। सभी शूज़ तो पॉपुलर नहीं होते नाइकी के, बट कुछ शूज़ ऐसे होते हैं जो every year Nike new model निकालता है जब शूज़ का, वो पॉपुलर होता ही है। तो नाइकी के सभी शूज़ में से जो one of the best shoes है वो है नाइकी पेगासस। तो नाइकी पेगासस काफ़ी समय से पॉपुलर शूज़ है एंड नाइकी से काफ़ी समय से बना रहा है। तो मेरे पास है ये सबसे लेटेस्ट मॉडल जो पेगासस का है, ये है nike pegasus forty. Pegasus series मुझे पर्सनली बहुत पसंद है, तो मैंने इसके काफ़ी मॉडल हैं जो यूज़ किए हैं, thirty seven, thirty eight, thirty nine and अभी जो मैंने ऑर्डर किया था ये अजियो से आप देख सकते हो, ये pegasus forty था और मुझे ये डिलीवर हो चुका है। तो नाइकी का जो पेगासस सीरीज़ है वो मेनली जो रहता है वो रनिंग के लिए रहता है। जो मेरा पास्ट एक्सपीरियंस है पेगासस सीरीज़ के साथ वो बहुत ही अच्छा है। तो उसी पास्ट एक्सपीरियंस के कारण जो मेरा काफ़ी अच्छा रहा है, उसी के कारण मैंने ये nike pegasus forty ऑर्डर किए थे। तो इस वीडियो में होगी इन शूज़ के बारे में कंप्लीट बात, जो भी डिटेल्ड जानकारी होगी मैं सभी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए आप। तो इस वीडियो में सबसे पहले करते हैं इन शूज़ की अनबॉक्सिंग एंड then shoes के बारे में करते हैं डिटेल में बात। तो सबसे पहले आप पैकिंग चेक कर सकते हो। पैकिंग अजियो का काफ़ी अच्छा है, जैसे आप देख सकते हो, बिल्कुल फर्स्ट क्लास है। तो करते हैं इसे ओपन, इस तरफ से कर लेते हैं कट। तो अंदर हमें मिल जाती है ये नाइकी की नई पैकिंग, आप देख सकते हो। तो सभी तरफ से बॉक्स आपको मिलता है प्लेन। यहाँ पे हमें मिल जाती है साइज की इंफॉर्मेशन, आप देख सकते हो। एंड बॉक्स के नीचे हमें मिल जाती हैं बहुत सी डिटेल्स। यहाँ पे हमें मिल जाती है इंपोर्टर की इंफॉर्मेशन, जो नाइकी इंडिया प्राइवेट लिमिटेड है जिन्होंने ये इंपोर्ट किया है। एंड जो कस्टमर एंड कंप्लेंट वगैरह का एड्रेस है वो हमें यहाँ पे मिल जाता है। तो प्रोडक्ट नेम जो इन्होंने दिया हुआ है फुटवेयर शूज़ है वो, एंड मैन्युफैक्चरिंग मंथ है एंड ईयर है जो वो जनवरी ट्वेंटी थ्री है। एंड जो जानकारी मेन है वो है मेड इन कंट्री। तो मेड इन कंट्री है जो इसकी वो वियतनाम है, shoes made in Vietnam shoes है। साइज का इन्फॉर्मेशन मिल जाता है, क्वांटिटी वन पेयर है, हमने वन पेयर ही ऑर्डर किया था। एंड जो एम आर पी है, सबसे मेन जो प्राइस की जानकारी है वो यहाँ पे हमें मिल जाती है। जो इनका एम आर पी प्राइस है वो eleven thousand eight hundred ninety five rupees है। तो बस यही जानकारी मिलती है हमें बॉक्स के आउटसाइड पे। देखते हैं हम इनसाइड बॉक्स में। काफ़ी अच्छा पैकिंग बनाया है इस बार नाइकी ने, आप देख सकते हो। यहाँ से भी आप इसको डायरेक्टली ओपन कर सकते हो अगर, और आप चाहो तो ऐसे इसको रिमूव करके भी आप इसको ओपन कर सकते हो। तो इसे रखते हैं साइड में। नाउ देखते हैं बॉक्स के अंदर। तो बॉक्स के अंदर ये काफ़ी अच्छा नाइकी का ब्रांडिंग आप देख सकते हो हमें मिल जाता है। जो इनसाइड में काफ़ी ओरिजिनल पैकिंग आप देख सकते हो, अच्छा किया हुआ है इन्होंने। एंड अंदर यहाँ पे हमें मिल जाते हैं रैप किए हुए शूज़ जो कि है nike pegasus forty. ये फर्स्ट पेयर आप देख सकते हो एंड ये सेकंड पेयर मिल जाता है हमें। एंड इनसाइड आप देख सकते हो बाकी।
इसको रखते हैं हम साइड में। तो फाइनली ये है मेरे पास nike pegasus forty shoes. तो आप इनका फर्स्ट लुक देख सकते हो। लुक काफ़ी अच्छा है, काफ़ी प्रीमियम लुक है जैसे आप देख सकते हो। यहाँ पे आपको सबसे पहले जो बात है nike pegasus forty की ब्रांडिंग मिल जाती है, आप देख सकते हो। एंड यहाँ पे आपको सोल के साइड में एयर जूम का ब्रांडिंग मिल जाता है। नाइकी का जो मार्क है वो खाली ब्रांडिंग मिल जाता है, आप देख सकते हो। एंड अदर साइड पे आपको नाइकी का जो फील्ड ब्रांडिंग है वो मिल जाता है वाइट कलर में। एंड ये शूज़ का कलर आप ब्लैक एंड वाइट कॉम्बिनेशन देख सकते हो, काफ़ी अच्छा दिख दिख रहा है। एंड यहाँ पे आपको नाइकी की ब्रांडिंग मिल जाती है, रनिंग जस्ट do it, आप देख सकते हो। शूज़ के बैक साइड पे आपको मिल जाती है नाइकी की ब्रांडिंग स्मॉल वाली, आप देख सकते हो। एंड इन साइड में मिल जाता है आपको नाइकी का स्माइली, देख सकते हो आप। एंड दूसरे शूज़ में हमें ये सेम नहीं मिलता, बैक साइड पे तो स्मॉल ब्रांडिंग नाइकी का मिलता है, बट इन साइड में हमें मिल जाता है एयर जूम का ब्रांडिंग जस्ट do it. तो इस बार nike pegasus thirty nine थे जो उनसे काफ़ी डिफरेंट है ये pegasus forty. ये मटेरियल का भी कुछ इन्होंने चेंज किया है, ये मटेरियल काफ़ी अच्छी क्वालिटी का लग रहा है। वैसे तो नाइकी पेगासस ऑलवेज ही काफ़ी अच्छी क्वालिटी के शूज़ होते हैं, बट ये थोड़ा इम्प्रूव्ड लग रहा है मुझे। लेसेस भी इस बार क्वालिटी जो दिख रही है हमें इम्प्रूव्ड दिख रही है। एंड जो last Nike Pegasus thirty nine थे उनसे डिफरेंट है ये लेसेस। अगर हम शूज़ के वेट की बात करते हैं तो मैं जैसे फील कर पा रहा हूँ ये काफ़ी लाइट वेट शूज़ हैं, दोनों पेयर मेरे हाथ में है, आप देख सकते हो। शूज़ के वेट की बात करते हैं तो जो नाइकी की ऑफिशियल वेबसाइट पे मेंशन है वो एक शूज़ का जो वेट है वो टू हंड्रेड सिक्सटी सिक्स ग्राम है, जो कि बहुत लाइट हुआ। बट जो pegasus थर्टी नाइन शूज़ था वो इससे भी और लाइट था, वो अप्रोक्सीमेटली दो सौ साठ ग्राम का जो शूज़ था पर शूज़। तो शूज़ के कलर की बात करते हैं तो आपको जो नाइकी की ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएंगे कलर चॉइस, वो मिल जाएगी आपको पांच कलर की चॉइस। सबसे पहले आपको वहाँ पे मिल जाता है ये shoes black and white colour जो मैंने बाय किया है। एंड दूसरे नंबर पे आपको मिल जाता है फुली ब्लैक शूज़, तो उसका जो सोल है वो भी ब्लैक होगा। एंड ये मार्किंग जो है नाइकी की वो सभी ब्लैक में मिलेगी आपको। एंड जो थर्ड कलर है वो आप देख सकते हो, ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये ब्लैक एंड वाइट के कॉम्बिनेशन के साथ रेड है जो वो इन्होंने कंबाइन किया हुआ है शूज़ में, ये काफ़ी अच्छी लुक दे रहा है शूज़, आप ये भी देख सकते हो। एंड जो फोर्थ कलर है ये बैगी कलर है, आप देख सकते हो। एंड फिफ्थ वन ये ग्रीन के साथ बैगी का ही कॉम्बिनेशन किया हुआ है। एंड यही कलर ऑप्शन आपको नाइकी के ऑफिशियल वेबसाइट पे मिलते हैं। एंड थोड़े अगर आप और भी कोई अपना पर्सनली कलर डिज़ाइन करवाना चाहते हो तो वो भी आप नाइकी के ऑफिशियल वेबसाइट से डिज़ाइन कर सकते हो। जो कलर आपको कैसा जो भी कॉम्बिनेशन चाहिए वो आप कर सकते हो, बट वो उसके लिए आपको थोड़ा एक्स्ट्रा पे करना पड़ता है, जैसे आपको पता है। नाइकी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जो शूज़ का इनका प्राइस रहेगा वो eleven thousand eight hundred ninety five ही रहेगा। बट वहाँ से आपको इसीलिए फ़ायदा है बाय करने में अगर आपका कोई पर्सनली कलर चॉइस है, because AJIO and Myntra पे आपको जो पॉपुलर कलर रहते हैं ब्लैक एंड वाइट एंड जो भी दो चार और कलर रहते हैं वही आपको मिलते हैं। बट नाइकी पे आप जो चाहो अपना कलर अपनी चॉइस से क्रिएट कर सकते हो एंड बाय कर सकते हो। सिर्फ यही फ़ायदा है अगर आप नाइकी के ऑफिशियल वेबसाइट से बाय करते हो। अदरवाइज़ आपको डिस्काउंट वगैरह चाहिए तो आप मिंत्रा एंड अजियो से ही बाय कीजिए, वहाँ पे आपको दो तीन कलर जो पॉपुलर हैं वही मिलेंगे। अभी इंडिया में जो ये शूज़ अवेलेबल हैं, एक तो नाइकी के ऑफिशियल स्टोर पे अवेलेबल मिलेंगे आपको शूज़, सेकंड ऑप्शन रह जाती है आपके पास अजियो एंड थर्ड ऑप्शन रह जाती है मिंत्रा। बाकी मैंने सभी जगह पे चेक किया हुआ है, कहीं पे ये शूज़ अवेलेबल नहीं है। तो मैंने चूज़ किया अजियो because वहाँ पे मुझे काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिला। तो शूज़ का अनबॉक्सिंग एंड जो शूज़ के बारे में डिटेल जानकारी थी वो मैं सभी आपको दे चुका हूँ। नाउ बात कर लेते हैं इन शूज़ के प्राइस के बारे में। प्राइस के बारे में बात करते हैं, अगर आप स्टोर से बाय करते हो इन शूज़ को तो आपको मिलेंगे ये एम आर पी पे। जो एम आर पी है वो eleven thousand eight hundred ninety five rupees है। तो I suggest you store से मत बाय कीजिए because of M R P जो है इनका काफ़ी ज़्यादा है शूज़ का। मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप अजियो से बाय कीजिए। जैसे मैंने इनको विश लिस्ट किया हुआ था एंड जब प्राइस ड्रॉप हुआ तभी मैंने अजियो से बाय किया एंड जो प्राइस मुझे मिला है वो काफ़ी अच्छा प्राइस मिला है। अभी मैं वीडियो में आपको बताता हूँ आगे। इन शूज़ को मैंने मिंत्रा पे भी विश लिस्ट किया हुआ था बट वहाँ पे प्राइस ड्रॉप वगैरह कुछ नहीं हुआ, तो वहाँ पे वो जो सेल कर रहे हैं वो एम आर पी पे ही सेल कर रहे हैं इन शूज़ को। एम आर पी पे ये सभी इसीलिए सेल कर रहे हैं because of ये अभी लेटेस्ट शूज़ हैं, तो अभी प्राइस ड्रॉप जल्दी नहीं होगा, इनको एक दो महीना लग जाएगा अभी प्राइस ड्रॉप के लिए। मैं आपको सजेस्ट करता हूँ अगर आप ये शूज़ बाय करना चाहते हो, क्वालिटी वाइज वगैरह सभी जो है बिल्कुल परफेक्ट है, everything is perfect in this shoes, but जो प्राइस है वो काफ़ी एक्सपेंसिव है। जैसे बताया मैंने near about twelve thousand price है। अगर आप इन शूज़ को बाय करना चाहते हो एंड आप इन शूज़ की वैल्यू लेना चाहते हो तो वैल्यू जो है इन शूज़ की सिक्स से एट थाउजेंड के बीच अगर आपको मिलते हैं ये शूज़ तो आप बाय कर सकते हो। तो अगर आपको इस प्राइस रेंज के बीच में ये शूज़ मिलते हैं तो आप बाय कर सकते हो। जैसे मैंने ये अजियो से बाय की है seven thousand two hundred ninety nine rupees में एंड मुझे लगता है ये शूज़ वर्थ हैं एट this price. ये आप इन शूज़ का प्राइस ब्रेकअप देख सकते हो। जैसे इन शूज़ का एम आर पी था वो eleven thousand eight hundred ninety five rupees था, जो उस समय मुझे विश लिस्ट करके जो प्राइस ड्रॉप शो हो रहा था वो discount two thousand nine hundred seventy four rupees था एंड जो कूपन एक्स्ट्रा हम एक अप्लाई कर सकते थे वो eight hundred thirty two rupees का। तो जो बाकी प्राइस रह जाता था इन शूज़ का वो eight thousand eighty eight rupees रह जाता था। एंड आफ्टर that जो एक बैंक पे क्रेडिट कार्ड पे ऑफर था टेन परसेंट एक्स्ट्रा का, वो मैंने कार्ड के साथ पेमेंट किया तो वो seven hundred eighty eight rupees वो मुझे अलग से डिस्काउंट मिल गया। तो आफ्टर ऑल ऑफर जो मैंने पे किया है वो seven thousand two hundred ninety nine rupees pay किए हैं इन nike pegasus forty shoes के लिए। तो इन शूज़ के बारे में इतनी ही जानकारी थी मेरे पास। अगर हम मुझसे कुछ कवर नहीं हुआ इस वीडियो में तो आप मुझे कमेंट करके और भी कोई जानकारी रहती हो जो आपको चाहिए हो वो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हो, I will surely reply. तो ऐसे ही फैशन से रिलेटेड वीडियोस मैं बनाता रहता हूँ, जो भी लेटेस्ट ट्रेंड का जो भी कुछ भी रिलीज होता है मार्केट में। तो ऐसी ही वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो आज की वीडियो में इतना ही था। Thank you.